आज मैं Amazing Kitchen Tips लेके आई हूँ, जब भी आप रात को छोले भिगोना भूल जाते हैं और दूसरे दिन आपको बनाना है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमारे साथ ये कितनी बार होता है कि हम planning तो कर लेते हैं कि कल छोले बनाएंगे, लेकिन कई बार उनको भिगोना भूल जाते हैं अगर आप इस तरह चोले भीगोंगे तो आपके चोले दो घंटे में ही बिल्कुर परफेक्ट फूल जाएंगे तो इसके लिए मैंने गरम पानी लिया है हमें गुन-गुना पानी नहीं लेना उससे ज़्यादा गरम पानी लेना है और इसमें हम हमारे चोले डाल देंगे चोले को मैंने साब पानी से दो लिया है ध्याद रखे कि पानी थोड़ा ज़्यादा गरम होना चाहिए इसके बाद हम थोड़ा नमक डालेंगे और इसके बाद हम थोड़ा सा सोडा डालेंगे बेकिंग सोडा और इसको हम mix कर देंगे mix करने के बाद आप 2 घंटे के लिए इसको ढख के रख दें उसके बाद आप देखेंगे कि 2 घंटे में आपके छोले बिल्कुल परफेक्ट फूल गए हैं तो जब भी आप रात को छोले भिगोना भूल जाते हो तो आप सुबह उठते ही सबसे पहले आप छोले भिगोना का काम करें अब डेट से 2 घंटे बाद खाना बनाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके छोले भीग गए हैं आप इनको बॉल कर सकते हैं अब हम इसको ढखे रख देंगे तो हम इसे डेट से 2 घंटे तक ढखे रहने देंगे उसके बाद देखेंगे कि हमारे छोले फूल गए हैं तो आप इस ट्रिक को जरूर फॉलो करें और हमें कमेंट्स में बताएं कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी थैंक यू